नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने channel Digitonus, your gateway to digital education में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कैसे हम अपने दूसरे सभी social media अकाउंट्स के जो लिंक्स हैं वो अपने YouTube channel art पर कैसे डिस्प्ले करा सकते हैं, ताकि अगर कोई भी यूज़र या कोई भी विजिटर हमारे YouTube channel पर विजिट करता है तो डायरेक्ट वो हमारे दूसरे सभी social media अकाउंट्स को भी विजिट कर सके just in a single click. तो आइए चलते हैं वीडियो की तरफ और जानते हैं कि कैसे हम अपने दूसरे सभी social media अकाउंट्स के लिंक्स को अपने YouTube channel art पर डिस्प्ले करा सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इसके लिए आपको करना क्या होगा दोस्तों, सबसे पहले आपको जिस अकाउंट, जिस YouTube अकाउंट को आपने क्रिएट किया हुआ है उसको आपको लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद आपको अपने YouTube channel पर विजिट करना है। विजिट करने के लिए मैंने अपना YouTube अकाउंट ओपन किया है। अकाउंट जैसे ही आपका ओपन होता है आप देखेंगे कि आपके राइट हैंड साइड में कॉर्नर में, टॉप कॉर्नर में आपकी जो अकाउंट की जो प्रोफाइल पिक्चर है वो डिस्प्ले हो रही है। यहाँ पे आपको अपनी अकाउंट की जो प्रोफाइल पिक्चर है उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद एक आपको ड्रॉप डाउन मेन्यू मिलेगा। मेन्यू के अंदर आपको सेलेक्ट करना है सबसे पहला जो ऑप्शन दिया हुआ है Your Channel, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप Your Channel पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको अपना जो YouTube का चैनल है उसका होम पेज आपको मिलता है। और यहाँ पे आप देखेंगे आपका जो channel art है, जो एक इमेज लगी हुई है, इसको बोलते हैं YouTube channel art. यहीं पे आपके जो आइकॉन्स हैं, जो लिंक्स हैं वो डिस्प्ले होंगे। और वो डिस्प्ले कैसे होंगे उसके लिए आपको क्या करना है, you have to click on customize channel button. यहाँ पे जब आप Customize Channel button पे आप क्लिक करेंगे तो जो आपका जो चैनल वो एक नई विंडो में ओपन होगा। Customize Channel के अंदर आपको तीन ऑप्शंस मिलते हैं, लेआउट, ब्रांडिंग और Basic Info. लेआउट मीन्स अगर आपके जो चैनल का जो लेआउट है, जो अभी हमने होम पेज ये ओपन किया है, इसमें अगर आपको कोई भी चेंजेस करना है तो वो आप करेंगे अपने लेआउट ऑप्शन से। जैसे अगर आपको अपना कोई ट्रेलर वीडियो ऐड करना है कि जो भी आपका अगर विजिटर या यूज़र आपको आपके चैनल को विजिट करता है, एक पर्टिकुलर वीडियो एकदम से रन हो जाए ऑटोमेटिकली, तो वो हम यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। आपको अपने जो सेक्शन है, जो वीडियो डिस्प्लेइंग कराने का जो लेआउट है वो अगर चेंज करना है तो वो भी आप यहाँ से करेंगे। ब्रांडिंग के लिए आपकी जो प्रोफाइल पिक्चर है अगर आपको वो चेंज या रिमूव करनी है तो वो आप यहाँ से कर सकते हैं। बैनर इमेज, जो आपकी बैनर इमेज है जो टॉप पे आप देख रहे हैं ये, ओके, ये इमेज को अगर आपको चेंज या रिमूव करना है तो वो भी आप ब्रांडिंग पार्ट से करेंगे। वीडियो वाटरमार्क, आपने देखा होगा कि बहुत सारी वीडियोस जब रन करती हैं तो उनके बॉटम राइट कॉर्नर में एक वाटरमार्क जनरेट होता है Subscribe button की तरह, तो अगर आपको वो चेंज करना है या वो आपको अपनी वीडियोस पर वाटरमार्क इंसर्ट करना है तो वो भी आप ब्रांडिंग वाले ऑप्शन से कर सकते हैं। थर्ड आता है हमारा Basic Info. Basic Info में आपको जो आपके चैनल का डिस्क्रिप्शन है वो आप ऐड ऑन कर सकते हैं। कोई लैंग्वेज, पर्टिकुलर लैंग्वेज आपके चैनल में है, ओके, वो आप ऐड कर सकते हैं। चैनल का यूआरएल आपको यहाँ पे मिलेगा। दो यूआरएल्स होते हैं, एक चैनल का यूआरएल होता है और एक कस्टम यूआरएल। चैनल यूआरएल ये तब क्रिएट होता है जब आप अपने चैनल को फर्स्ट टाइम क्रिएट करते हैं। YouTube चैनल को जब आप फर्स्ट टाइम क्रिएट करते हैं तो YouTube आपको एक आपके चैनल का यूआरएल देता है जो होता है आपका चैनल यूआरएल। इस यूआरएल की हेल्प से कोई भी विजिटर या कोई भी अननोन यूज़र जिसको भी आप ये लिंक सेंड करेंगे वो आपके चैनल को विजिट करता है। कस्टम यूआरएल होता है जो आप अपने चैनल के लिए खुद से बनाते हैं। कस्टम यूआरएल ये ऑप्शन तब इनेबल होता है जब आपके YouTube चैनल पर एटलीस्ट 100 सब्सक्राइबर हो जाते हैं। 100 सब्सक्राइबर कंप्लीट होने के बाद ही ये कस्टम यूआरएल ऑप्शन इनेबल होता है, जहां पर आप अपना एक कस्टम यूआरएल क्रिएट कर सकते हैं। ओके, इसके बाद नीचे आता है लिंक्स। लिंक्स क्या होते हैं? लिंक्स होते हैं कि आप अपने YouTube channel art पर जो आप इमेज यहाँ पर बैनर ये देख रहे हैं विजिट, ठीक है, यहाँ पर आप अपने दूसरे social media अकाउंट्स के लिंक्स को डिस्प्ले करा सकते हैं। ओके, तो यहाँ पे आपको जब लिंक्स जहाँ पे आपको दिया हुआ है इसके नीचे एक ऑप्शन है ऐड लिंक। तो ऐड लिंक का मतलब है सपोज आपके पास आपके Twitter अकाउंट है, Facebook अकाउंट है, Instagram के अकाउंट है, ठीक है, कोई आपकी अपनी पर्सनल website है, वो आपको लिंक डिस्प्ले कराना है, तो आप जितने चाहें उतने लिंक डिस्प्ले करा सकते हैं, बट मैक्सिमम एक टाइम में आपके फाइव लिंक्स ही YouTube channel art पर डिस्प्ले होते हैं। तो आइए देखते हैं कि कैसे हम कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं क्लिक कर रहा हूँ ऐड लिंक पर। यहाँ पे मैं सपोज़ मेरी एक अपनी website है जो मैंने digitonus अकाउंट से रिलेटेड बनाई हुई है, तो यहाँ पे मैंने एक टाइटल डाल दिया website, और अब इसके राइट हैंड साइड में जो बॉक्स दिया हुआ है जहाँ पे लिखा है एंटर अ यूआरएल, यहाँ पर हम अपनी website का यूआरएल डालेंगे www.digitonus.in। ये मेरी जो website है, जो digitonus हमारा YouTube का चैनल है, उसकी website भी बनी हुई है जिसका एड्रेस है www.digitonus.in। इसके बाद हम दूसरा लिंक भी यहीं पर क्रिएट करेंगे, तो ऐड लिंक पे दोबारा क्लिक करेंगे। टाइटल, मेरा एक Facebook पेज भी है digitonus का, या तो आप जब यूआरएल लिख रहे हैं, ठीक है ना, लिखने में कई बार गलती हो जाती है, तो इससे बेटर है कि आप अपने जो चैनल है, जो YouTube का जो आपका सॉरी जो पेज है, वहाँ पे आप विजिट करें और उसके यूआरएल को आप कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट कर दें। www.facebook.com/ digitonus official. ये यूआरएल मेरे जो मैंने लिखा है यूआरएल, ये मेरे Facebook digitonus page का है। इसके बाद एक दोबारा से हम एक ऐड कर रहे हैं Twitter अकाउंट। Twitter अकाउंट का हमारा जो यूआरएल है वो है Twitter dot com slash digitonus one. Okay, ये हमारे Twitter अकाउंट का जो यूआरएल है वो ऐड कर दिया। अब Instagram, Instagram के लिए W W W dot Instagram dot com slash digitonus dot official, ये Instagram का यूआरएल हमने यहाँ पे प्लेस कर दिया है। तो पांच अकाउंट हमारे हो गए हैं। एक यहाँ पर हम ऐड करने हैं Subscribe button. Subscribe मीन्स कि अगर यूज़र उस पर क्लिक करता है, जनरली जब यूज़र विजिट करता है हमारे YouTube पे तो Subscribe button आता ही है, लेकिन Subscribe button ऐड करने का यहाँ पे एक बेनिफिट ये है कि जब भी यूज़र उस पर क्लिक करेगा तो पेज जो मेरा YouTube का जो पेज है, जो चैनल है, वो ओपन होने से पहले ही यूज़र से सब्सक्रिप्शन के लिए कंफर्मेशन पूछ लिया जाएगा। इससे बेनिफिट ये होता है कि यूज़र ना चाहते हुए भी एक बार आपके चैनल को सब्सक्राइब कर सकता है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, हम अपने चैनल का यूआरएल लिखेंगे, YouTube चैनल का youtube dot com slash C slash digitonus. ये मेरे YouTube चैनल का एक कस्टम यूआरएल मैंने बनाया हुआ है। इसके बाद हम यहाँ पे प्लेस करेंगे question mark S U B underscore confirmation is equals to one. अब ये जो मैंने यहाँ पे अपने कस्टम यूआरएल के बाद एक कोड लिखा है question mark sub S U B underscore confirmation equals to one, ये यहाँ पर यूआरएल में इसलिए ऐड किया गया है ताकि कोई भी यूज़र अगर यहाँ पे क्लिक करता है तो चैनल का जो पेज है वो ओपन होने से पहले एक यूज़र के पास कस्टम मैसेज आ जाएगा whether you want to subscribe to this channel और नॉट. ओके, तो यूज़र ना चाहते हुए भी एक बार क्या कर सकता है, आपके चैनल को सब्सक्राइब कर सकता है। तो अगर आपको अपने चैनल के जो सब्सक्राइबर हैं वो उसकी जो गेनिंग परसेंटेज है, सब्सक्रिप्शन परसेंटेज है, वो थोड़ी बढ़ानी है तो आप अपने कस्टम यूआरएल में इस कोड को एंटर कर सकते हैं। तो आपने अपने जो अदर मीडिया, social media accounts हैं उन सबको यहाँ पर आपने लिंक कर दिया है। लिंक करने के बाद आप देखेंगे लिंक्स ऑन बैनर, नीचे आपके पास एक ऑप्शन है जहाँ पे नन, नन का मतलब है कि कोई भी लिंक डिस्प्ले ना हो। फर्स्ट लिंक, जो भी आपकी लिस्ट में सबसे पहला लिंक है केवल वो अगर आपको डिस्प्ले कराना है YouTube चैनल पर तो वो डिस्प्ले होगा। फर्स्ट टू लिंक यानी पहले दो लिंक्स जो आपने लिखे हैं लिस्ट के अंदर वो डिस्प्ले हो जाएंगे। First three, first four, first five. Link आप जितने भी चाहें उतने ऐड कर सकते हैं, लेकिन डिस्प्ले जो मैक्सिमम लिंक्स होंगे एक बार में वो फर्स्ट फाइव लिंक्स ही होंगे। तो मैंने यहाँ पर सपोज फर्स्ट फाइव लिंक्स मैंने सेलेक्ट कर लिया है। सेलेक्ट करने के बाद आपको अब एक लास्ट वर्क जो करना है वो क्या करना है, आप देखेंगे जो आपके राइट हैंड साइड में तीन ऑप्शन दिए हुए हैं और एक ऑप्शन है पब्लिश। पब्लिश पर आपको क्लिक करना है। पब्लिश बटन जो है वहाँ पे आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद जो भी आपने लिंक्स हैं वो आपके पब्लिश हो गए हैं। उसके बाद में जस्ट पब्लिश के लेफ्ट हैंड साइड में आपको एक ऑप्शन दिया है व्यू चैनल। व्यू चैनल पर हम क्लिक करते हैं तो अब क्लिक करने के बाद आप देखेंगे कि जो मेरी नई जो बैनर है, जो YouTube आर्ट है, उसके राइट हैंड साइड में आप देखेंगे लिंक्स बने हुए हैं, website, Facebook, Twitter, Instagram और YouTube। अगर मैं आपको फर्स्ट पहला पेज आपका दिखाता हूँ, अपना दिखाता हूँ, तो ये एक सिंपल पेज है जहाँ पे कोई भी लिंक नहीं है, यानी ये लिंक बनाने से पहले का लेआउट है। अब हमने लिंक ऐड किए हैं, लिंक ऐड करने के बाद अब ये लेआउट आया है। तो फर्स्ट हमारा website है। अगर हम यहाँ पे website पे क्लिक करते हैं तो क्या होगा, जो हमारी website है, जो हमने अपनी website डिज़ाइन की हुई है, पब्लिश की हुई है, देखें आप website ओपन हो गई है हमारी। तो ईज़िली जो यूज़र या जो विजिटर आपके YouTube अकाउंट पर विजिट कर रहा है वो आपकी website पे भी विजिट कर सकता है। सेकंड है हमारा Facebook। अगर हम यहाँ पे क्लिक करते हैं Facebook आइकॉन पे, तो यहाँ पे क्लिक करने से क्या होगा, जो पेज आपने Facebook का अपने अकाउंट के लिए क्रिएट किया हुआ है वो ओपन हो जाएगा। आप देख सकते हैं कि Facebook पे जो मेरा digitonus का जो ऑफिशियल पेज है वो ओपन हो गया है। इसके बाद में अगर आप देखेंगे तो हमारा एक Twitter हैंडल भी हमने बनाया है। Twitter पे हम क्लिक करते हैं तो सेम वे जो आपका Twitter का अकाउंट है digitonus का वो ओपन हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट आता है आपका Instagram। Instagram पे जो हमने अकाउंट बनाया हुआ है अपने digitonus पेज का, जो ऑफिशियल अकाउंट है digitonus का, वो ओपन हो जाएगा। और लास्ट में हमने एक लिंक क्रिएट किया था सब्सक्रिप्शन के लिए। तो अगर मैं इस YouTube बटन पर राइट साइड में अगर मैं यहाँ पे Subscribe बटन पर क्लिक करता हूँ तो क्या होगा, अभी ये दिखाएगा आपको 404 नॉट फाउंड। क्यों? क्योंकि मैं अपने ही पेज पर, ठीक है, विजिट कर रहा हूँ। ऑलरेडी पेज ओपन है। अगर आप यूआरएल देखेंगे तो ये देखो मल्टी यूआरएल हो गया है, यानी ऑलरेडी youtube.com/c और उसके बाद में ये यूआरएल जो है वो मिक्सअप हो गया है। फाइन, तो इसलिए ये यहाँ पर वर्क नहीं करेगा। लेकिन अगर कोई भी अननोन यूज़र यहाँ पर विजिट करता है, मैं आपको दिखा देता हूँ, हमारा यूआरएल इतना था, ओके। अगर मैं इसको किसी एक नई टैब में ओपन करता हूँ ये यूआरएल हमने लिखा, enter youtube dot com slash C digitonus question mark. तो आप अब यहाँ देखेंगे कि are you sure you want to subscribe the channel, तो कैंसिल और सब्सक्राइब, यानी एक बार को यूज़र ना चाहते हुए भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करता है। ठीक है, तो ये हमारी जो लिंक्स हमने जनरेट की थी वो सभी लिंक्स हमारे अब जनरेट हो चुके हैं। आई होप आपको ये वीडियो बहुत ही पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर देना है, और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर देना है ताकि इसी तरह से लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलते रहें। So thank you so much friends, thank you.